इनाये ने बुधवार को तीन राजियों में पिएफ़ाई के 25 ठिकानों पर छापे मारी की जिसमें कटिहार में मुहमद नदवी और उससे जुड़े लोगों के खिलाव भी कारिवाई की गई मुहमद नदवी का पिएफ़ाई से बहुत पुराना नाता रहा है इसके साथ यूसूफ टोला में भी छापे मारी की गई फुलवारी शरीफ मामले को लेकर हाली में 6 लोगों को गिरफतार किया गया था इन लोगों के पास से पिएफ़ाई से सम्मन्धित कई अपत्ति जनक दस्तावेज मिले थे बिहार के सरकारी स्कूलों में 1,70,461 पदों पर शिच्चकों की बहाली होनी है इस मामले में अब नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है शिच्चक भरती के लिए 15 जून से 12 जुलाई तक आवेदन भरने की तारीख रखी गई है बिहार के डिपटी सीम तजस्वी आदव ने इसकी जानकारी ट्वीट करके दी नेता पृतिपक्ष विजे सिन्हा ने विपक्षी दलों की 12 जून की बैठक पर हमला बोला है उन्होंने कहा नितीश कुमार देश के सभी भरस्टाचारियों का जुटान करवा रहे हैं आंदोलन सुरू होगा एक गारत तारीक और 12 तारीकों पटना के अंदर खूल करके इन भरस्टाचारियों के बिरोध में पूरे पटना और विहार के अंदर जन्ना अंदोलन होगा शिक्षक नियोजन नीती के तहट टीचरों की बहाली को लेकर विग्यापन जारी करने पर समराठ चौधरी ने बयान दिया उन्होंने कहा ये दुर्भागेपूर निर्ने है राजसरकार पुराने शिक्षकों के साथ इस तरक खिलवाड नहीं कर सकती है सरकार की मनमर्जी नहीं चलने वाली है हम लोग शुरू सही इसका विरोध करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे आरल जडी अध्यक्ष उपेंदर कुश्वाहा ने 12 जून को पटना में होने वाले विपक्षी नेताओं की बैठक पर कहा इस बैठक से कुछ हल नहीं निकलने वाला है जितनी पार्टी है उतने लोग पी-म के उमिदवार है साथ ही उन्होंने कहा नितीश को भी पता है कुछ होने वाला नहीं है लेकिन वो कोशिच में लगे हैं मीटिंग कर रहे हैं यहाँ बाठीक है लेकिन मीटिंग का कोई फलाफल नहीं निकलने वाला है क्योंकि इन लोगों के पास जितनी पार्टी है उतने लोग उमिदवार है प्रधार मंत्री की और अलग अलग राज्यों की जो राजनितिक स्थिती है उसमें एक उमिदवार के खिलाफ एक उमिदवार इसकी स्थिती बनाना बिल्कुल असंभव है 12 जून को विपक्षी दलों की पैठक पटना में होने वाली है तो वहीं बीजेपी सरकार ने 9 साल पूरे होने के मौके पर राजबहर में कारेकरम आयोजित करने का फैसला लिया है जिसमें प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की जून में एक बड़ी जनसभा हो सकती है इसके लिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को नियोता भेज दिया गया है और देश के कई बड़े नेता भी शामिल हो सकते हैं अभी तक रेली की तारीक और जगह तै नहीं की गई है पुर्णिया में शराब की तसकरी का एक नया मामला सामने आया जहां दूद के साथ दारू सप्लाई की जा रही थी दरसल पुर्णिया जिले में सुधा दूद की गाड़ी से शराब की बड़ी खेब बरामत की गई बिहर पुलिस ने पूर्णिया के कस्बा में सुधा दूद की गाड़ी से 1182 लीटर विदेशी शराब बरामत किया इसके बाद पुलिस ने गाड़ी को जब्ट कर लिया, मौका देखकर ड्राइवर फरार हो गया राची में मौजुद यश मौडलिंग कमपनी पर लब जिहाद का आरोप लगा है मौडल मानवी राज ने मौडलिंग कमपनी पर ये आरोप लगाए मौडल ने कमपनी के संचालक पर अशलील तस्वीरों के जर्ये ब्लैकमेल करने का भी आरोप लगाया है मॉडल ने सोशल मीडिया पर वीडियो जारी करके आरोप लगाते हुए कहा कि मॉडलिंग कम्पनी में धर्म परिवर्तन का दबाव बनाये जाता है मॉडल ने तन्वीर अक्तर नाम के शक्स पर आरोप लगाए हैं एक दिवस्य दोरे पर दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल एक जून को राची आएंगे केजरिवाल जारकन के सिएम हिमण सोरेन से मुलाकात करेंगे पिछले चार महिने में दोनों नेताओं के बीच ये दूसरी मुलाकात होगी इससे पहले बीते साथ फरवरी को केज जिवाल और हिमन सोरेन के बीच दिल्ली में मुलाकात हुई थी